हालो व्यूबर्स मैं कशिश और स्वागत आपका निक्स्ट्माइन लाइब अगर आपसे ऐसा कहा जाए कि अप्रेल में भी शाधी आल्यभट और अन्वीर कपूर की जल्द ही तूट सके यह की नहीं कर पाएंगे आप ऐसा लेकिन बताती चुले कि इस बार की पीछी की सज् यह भी सामने आ रहें कि आल्यभट और अन्वीर कपूर कहीं अलग ना हो जाएं लेकिन जहां पर अप्रेल के महीने में शाधी हुई वही जून के महीने में यह खबर आते कि आल्यभट तो प्रेग्नेंट है और लगतार वह अपने बेबी बंप के साथ बार-बार स्पॉर लेकिन यह खबर सामने दबाये जब आल्यभट नहीं लगाए जिसके बाद लोगों ने कयास लगाने शुरू कर दे कि कहीं ऐसा तो नहीं कि रिश्टा तूटने वाला है तो बताते चले आपको कि पीशी की बड़ी वज़ा क्या पर आल्यभट में साथ तौर पे कह दिया कि अपना नाम नहीं बढ़ लोंगे कभी भी कभ जब मुझे फिल्म इंडस्ट्री में काम करना होगा उसमें करियर को आगे बढ़ाना होगा मैं कभी भट को नहीं हटाऊंगा कपूर का इस्तमाल करूंगे जब मुझे कहीं पर भी कानूनी दस्कावेश यानिकि कि पेपर क के लिए मुझे कहीं नहीं जरूरी होगा और उन्होंने यह बात भी साफ कहड़ी कि मेरा जो बेटा या बेटी होने वाले इन पूचर में मैं उनसे कभी भी अपने परिवार से अलग नहीं करना चाहते तो उसे भट का सरनेम भी दूंगे और कपूर का सरनेम भी तैकि वह ह पूर फैमिली में होगा और स्कूल में जाएगा पूर का सरनेम यूज करेगा जब भट फैमिली में होगा तो भट सरनेम इस्तमाल करेगा तो इस पर भी बहुत बड़ा कोशी मार्क बन गया कि आंकिरकार ऐसा कैसे पॉसिबल है तो आले भट ने कहा कि मेरी है मुझे जिस सरी के सिर्टानिया वो वैसे ही बिताएंगे और आने वाले टाइम में कहीं ना पैज्जा मुझे इंडिया से बाहर जाना होगा या कोई भी ऐसा दस्तावेज बनवाना होगा तो मैं हमेशे कपूर सरनेम इस्तमाल करूंगी लेकिन फिर में रहते हैं मैं भट सरनेम इस्तम मार्क बना हुआ है तो मेरा सवाल आप लोगों से यही है कि आप लोग यह सोचते कि आले बट अगर कपूर का सरनेम इस्तमाल करती है तो वह अपने सामय के लिए के लिए दिक्कते सामया सकते हैं वाट इस खबरों के लिए नेक्स नाएंगे झाल आप लोगों के लिए नेक्स नाएंगे